पहला क्वेश्चन है, हाल ही में बच्चों की बहाली और स्वदेश वापसी के लिए एनसीपीआर ने किस पोर्टल का अनावरण किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, उपयुक्त दोनों, यानी घर और वाइल्ड ट्रैक। महिला एवं बाल विकास मंत्रालय ने दो महत्वपूर्ण पोर्टल, ट्रैक चाइल्ड पोर्टल और घर go home and reunited portal के विकास का बीड़ा उठाया है। ये प्लेटफॉर्म लापता और पाए गए बच्चों पर नज़र रखने, बहाली और प्रत्यावर्तन प्रक्रियाओं को बढ़ावा बढ़ाने और किशोर न्याय प्रणाली के दायरे में कमजोर नाबालिगों के कल्याण की सुरक्षा के महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? दूसरा क्वेश्चन होगा, हाल ही में किस देश ने भारत को इकतीस प्री प्रीडेटर ड्रोन बेचने की मंजूरी दे दी है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, अमेरिका ने। ठीक है ना। अब बात है अमेरिका की, तो ये है मैप में अमेरिका। अमेरिका की कैपिटल क्या है? वाशिंगटन डीसी। करेंसी क्या है? अमेरिकी डॉलर। और प्रेसिडेंट कौन है? जो बाइडन। ठीक है ना। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनेंगे कि स्टार्टअप फंडिंग वैश्विक रैंकिंग 2023 में अमेरिका शीर्ष पर रहा है। भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त अभ्यास वज्र प्रहार उमरोई मेघालय में हुआ है। ये वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है ना। भारत और अमेरिका के बीच संयुक्त अभ्यास वज्र प्रहार जो कहाँ हुआ है? उमरोई में, मेघालय में हुआ है। फिनटेक यूनिकॉर्न के मामले में यूएसए शीर्ष पर रहा है। भारत के बाहर डी भी डॉक्टर भीमराव अंबेडकर की सबसे बड़ी प्रतिमा का अनावरण भी मैरीलैंड अमेरिका में हुआ है। भारत के बाहर दुनिया के सबसे बड़े हिंदू मंदिर का उद्घाटन न्यू जर्सी में किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? तीसरा क्वेश्चन है, हाल ही में जस्टिस रितु बहारी को किस राज्य की महिला मुख्य न्यायाधीश नियुक्त हुई हैं? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, उत्तराखंड। ये है जस्टिस रितु बहारी, जिन्होंने इन्हों इनको उत्तराखंड राज्य की पहली महिला मुख्य न्यायाधीश के रूप में चुना गया है। अब बात है उत्तराखंड की, तो ये है मैप में उत्तराखंड। उत्तराखंड की कैपिटल क्या है? देहरादून है उत्तराखंड की कैपिटल। चीफ मिनिस्टर कौन है? पुष्कर सिंह धामी। और गवर्नर कौन है? गुरमीत सिंह। अब बात है उत्तराखंड की, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनेंगे कि उत्तराखंड के मुख्यमंत्री ने रोजगार प्रयाग पोर्टल लॉन्च किया है। दस दिवसीय उत्तराखंड महोत्सव लखनऊ में शुरू हुआ है। संयुक्त सैन्य अभ्यास सूर्य किरण का सत्रहवां संस्करण पिथौरागढ़ उत्तराखंड में आयोजित किया जा रहा है। उत्तराखंड सरकार ने बाहरी लोगों को बाहरी लोगों द्वारा कृषि भूमि खरीदने पर प्रतिबंध भी लगाया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसे केरल में शंकर स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, ईश्वरी प्रसाद ईश्वरी प्रसाद नमदारी को। ये हैं ईश्वरी प्रसाद नमदारी, जिन्हों इनको केरल के शंकर स्मृति पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसने nine incredible years Haryana government पुरस्कार का विमोचन किया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट होगा, उपराष्ट्रपति जब जगदीप धनखड़ ने। ठीक है ना, ये है उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़, जिन्होंने nine incredible years Haryana government पुरस्कार का विमोचन किया है। ठीक है ना, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में साउथ के किस अभिनेता ने राजनीतिक पार्टी तमिझागा वेत्री कज कजगम लॉन्च की है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, थलापति विजय। ये है थलापति विजय। तमिलनाडु के लोगों को संबोधित एक पत्र में थलपति के नाम से मशहूर उनचास वर्षीय अभिनेता विजय ने राजनीतिक में शामिल होने पर अपने फैसले की घोषणा की है। उन्होंने कहा कि उनका फैन क्लब गैर सरकारी संगठन बन गया है जो कि कई वर्षों से कल्याण के लिए काम कर रहा है, लेकिन यह अकेले पूर्ण सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक सुधार नहीं ला सकता। इसके लिए राजनीतिक शक्ति की आवश्यकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में कहाँ माँ का कामाख्या मंदिर का कॉरिडोर का शिलान्यास किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, असम में। ठीक है ना, प्रधानमंत्री प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने 4 फरवरी 2024 को असम का दौरा किया और इस दौरे में उन्होंने ग्यारह हज़ार छः सौ करोड़ ग्यारह हज़ार छः सौ करोड़ रुपए की परियोजना का उद्घाटन किया है और कहा है कि अयोध्या में भव्य आयोजन के बाद मैं यहाँ माँ कामाख्या के द्वार पर आया हूँ और आज मुझे यहाँ माँ कामाख्या दिव्य लोक परियोजना का शिलान्यास करने का सौभाग्य प्राप्त हुआ है। अब बात है असम की, तो असम की कैपिटल क्या है? असम की कैपिटल है दिसपुर। ठीक है ना, चीफ मिनिस्टर कौन है? हेमंत विश्व शर्मा। हेमंत विश्व शर्मा यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और गवर्नर कौन है? गुलाब चंद्र गुलाब चंद्र कटारिया गुलाब चंद्र कटारिया यहाँ के गवर्नर हैं। अब बात है असम की, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनेंगे? असम के राज्य परिवहन निगम ने भारत की पहली 100% इलेक्ट्रिक बाइक टैक्सी शुरू की है। ठीक है ना, उल्फा गुट और असम सरकार के बीच त्रिपक्षीय समझौता हुआ है। आठवां Brahmaputra valley film festival Guwahati में हुआ है। असम के मुख्यमंत्री को सिंगापुर की शीर्ष फेलोशिप से सम्मानित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किस राज्य सरकार ने कोरोमंडल फर्टिलाइजर का 5.92 करोड़ रुपए का जुर्माना लगाया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, तमिलनाडु। तमिलनाडु की बात है तो ये है मैप में तमिलनाडु। तमिलनाडु की कैपिटल क्या होगी? चेन्नई होगी तमिलनाडु की कैपिटल। कैपिटल। मुख्यमंत्री कौन है? एम के स्टालिन। एम के स्टालिन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं और गवर्नर कौन है? R N Ravi. R N Ravi यहाँ के गवर्नर हैं। अब बात है तमिलनाडु की, तो इससे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनेंगे? हुंडई और आईआईटी मद्रास तमिलनाडु में हाइड्रोजन इनोवेशन वैली स्थापित करेंगे। टाटा पावर ने तमिलनाडु में सत्तर हजार करोड़ रुपए निवेश करने की घोषणा की है। भारत का पहला तिलापिया पार्वो वायरस तमिलनाडु में रिपोर्ट में आया है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में वित्तीय वर्ष 2024-25 के लिए सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड जारी करने के लिए राशि बढ़ाकर कितना कर दिया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा, 3500 करोड़ कर दिया गया है। वित्तीय वर्ष 24-25 में, वित्तीय वर्ष 24-25 के लिए सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड जारी करने के लिए राशि सरकार ने बढ़ाकर 3500 करोड़ भारत के अगले वित्तीय वर्ष के लिए सॉवरेन गोल्ड बॉन्ड जारी करने की राशि को दोगुना 3500 करोड़ कर दिया है, जो कि भौतिक सोने के निवेशकों की रुचि को दूर करने में एसजीबी की सफलता पर जोर देता है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में पूर्वी क्षेत्र कृषि मेला 2024 का कहाँ शुभारंभ हुआ है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट होगा, झारखंड में पूर्वी कृषि मेला 2024 शुरू हुआ है। अब बात है झारखंड की, तो ये है मैप में झारखंड। झारखंड की कैपिटल क्या होगी? रांची होगी झारखंड की कैपिटल। झारखंड के मुख्यमंत्री कौन है? चंपई सोरेन। चंपई सोरेन यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। और गवर्नर कौन है? सीपी राधाकृष्णन। सीपी राधाकृष्णन यहाँ के गवर्नर हैं। अब बात है झारखंड की, तो झारखंड से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनेंगे? झारखंड सरकार ने आदिवासियों और दलितों के लिए वृद्धावस्था वृद्धावस्था पेंशन आयु वर्ष घटाकर 50 वर्ष कर दी है। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। प्रधानमंत्री मोदी ने दस दस हजारवें जन औषधि केंद्र का उद्घाटन देवघर में किया है। श्रमिकों के लिए न्यूनतम मजदूरी सुनिश्चित करने के लिए कदम उठाने वाला पहला राज्य भी झारखंड बना है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? ग्यारहवां क्वेश्चन होगा, हाल ही में किसे सूचना एवं प्रसारण सचिव नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा, संजय जाजू। ये है संजय जाजू जिनको सूचना एवं प्रसारण सचिव नियुक्त किया गया है। ठीक है ना।
अब बात है <coughs> सॉरी नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में किसे स्वास्थ्य सचिव नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन बी राइट होगा अपूर्व चंद्रा को। अपूर्व चंद्रा को, यह है अपूर्व चंद्रा जी जिन्हें स्वास्थ्य सचिव नियुक्त किया गया है। अपूर्व चंद्रा महाराष्ट्र कैडर के महाराष्ट्र कैडर के 1988 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। भारतीय प्रशासनिक सेवा के आईएएस अधिकारी हैं। कार्मिक मंत्रालय द्वारा जारी एक आदेश में कहा गया है कि कैबिनेट की नियुक्ति समिति के स्वास्थ्य एवं परिवार कल्याण विभाग के सचिव के रूप में अपूर्व चंद्रा की नियुक्ति को मंजूरी दे दी है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस राज्य में तीन दिवसीय वेरुल अजंता महोत्सव शुरू किया जाएगा? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन ए राइट होगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र में वेरुल अजंता महोत्सव शुरू किया जाएगा। अब बात है महाराष्ट्र की, तो ये है मैप में महाराष्ट्र। महाराष्ट्र की कैपिटल क्या होगी? मुंबई। चीफ मिनिस्टर कौन है? यानी मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे। और गवर्नर कौन होंगे? रमेश वैस। रमेश बैस यहाँ के गवर्नर हैं। अब बात है महाराष्ट्र की, तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्या बनेंगे? सत्ताईसवें राष्ट्रीय युवा महोत्सव का आयोजन नासिक में किया गया है। महाराष्ट्र पुलिस का नया डीजीपी रश्मि शुक्ला को बनाया गया है। देश की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था के रूप में महाराष्ट्र उभरा है। पुणे ने सबसे बड़ी पढ़ने की गतिविधि का गिनीज वर्ल्ड रिकॉर्ड हासिल किया है। ठीक है ना। एफडीआई प्राप्तकर्ता के रूप में देश में महाराष्ट्र जो है शीर्ष स्थान पर है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या होगा? नेक्स्ट क्वेश्चन है, जस्टिस प्रदीप कुमार को किस राज्य का उच्च न्यायालय स्थायी न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है? तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन सी राइट होगा झारखंड। ये है जस्टिस जगदीप जस्टिस प्रदीप कुमार जो कि उच्च न्यायालय के स्थायी न्यायाधीश के रूप में नियुक्त किया गया है। कहाँ के? झारखंड के। ठीक है ना। अब आपके लिए आज का क्वेश्चन है, हाल ही में विश्व कैंसर दिवस कब मनाया गया है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा, आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ऑप्शन ए दो फरवरी, ऑप्शन बी चार फरवरी, ऑप्शन सी तीन फरवरी या ऑप्शन डी पाँच फरवरी। इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपको कमेंट बॉक्स में बताना है। ठीक है ना। आशा करता हूँ कि आज की यह वीडियो आपको ज़रूर पसंद आई हो। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें व अपने उन दोस्तों को शेयर करें जो कंपटीशन एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं, उनको इस वीडियो से काफ़ी मदद मिलेगी। हमारे Instagram page critical study three one को आप फॉलो कर सकते हैं तथा daily करंट अफेयर्स वीडियो के लिए हमारे यूट्यूब चैनल Critical Study को ज़रूर Subscribe करें। धन्यवाद।